हेलो गाइस वेलकम बैक टो नदर वीडियो आफ एसके बीस्ट यूटूब चैनल तो गाइस कैसे हैं आप सब बोप करता हूँ आप सब बहुत यह अच्छे होंगे और मस्त होंगे गाइस आपको पता होगा हमारी गेम में कुछ दिनों पहले यूबी 41 अपडेट आया है तो अपडेट के बाद हमें गेम में बहुत सारी चेंजिस बेखने को मिले हैं तो यह वीडियो ओनी चेंजिस के उपर होने वाली है पर कुछ टाइम पहले गरेना ने अपडेट के बाद airship को बिल्कुली remove कर दिया था गेम से तो एक good news है वो airship वापस हमारी गेम में आ चुका है यस गाइस अपडेट के बाद हमारी गेम में वापस airship आ चुका है जिससे गाइस मुझे लगता है इस चीज़ को देखके बहुत सारे old player हमारी गेम में वापस आ सकते हैं मुझे तो ये change बहुत जादा अच्छा लगा बढ़ते हैं अपने अगले change की तरफ चेंज नमबर 6 इस change के बारे में already मैं weit वीडियो में बता रखा है та उस विडियो में आपसे कहा था कि जो हमारा old peak है उसको बिलकुली बदल दिया जाएगा जैसा मैंने कहाँ थै बिलकुल वैसा ही हूआ है, हमारा old peak को बिलकुली रिमूव कर दिया गया गाइस देखने में तो यह पीक काफी जाव अच्छा लगता है पर ओल्ड पीक की बात की कुछ और करती थी चेहर नमबर 5 गाइस अगर मैं आप से पूछ हूँ इस टाइम वर्ल्ड में सबसे जादा लाइक किसके हैं तो आप साहर बोलोगे डैडी कॉलिंग या फिर्स एसके साबिर बॉस पर ऐसा नहीं है क्योंकि अभी तक पता ही नहीं चलता था कि सबसे जादा लाइक किसके अकाउंट में क्योंकि हमारी फीफार में हाइस लाइक जो होता है वो 9999 होता है यानि कि 99,999 लाइक पर अपडेट के बाद गरेना वाला में इस चीज को बिल्कुल चेंज कर दिया है मतलब अब हमारी गेम में जो लाइक से को कभी भी रुकेंगे नहीं वो अनिमिटेड चले जाएंगे जैसे पहले 99,999 लाइक के बाद लाइक नहीं बढ़ते थे अब उसके आगे लाइक बढ़ते रहेंगे जैसे कि एक एक ग्जामपल है पर डाइडी कॉलिं के आईडी को ही ले लीजिए अब अगर आप ओनर स्कोर को एक हफते के लिए मैंटेन करके रखोगे तो आपको यह वाला बंडल 14 डेव के लिए मिलेगा और यह वाला इमोट 30 डेव के लिए मिलेगा जो की काफी बढ़िया इमोट है अब सची बात तो यह है कि यह चीज़ हमें बिल्कुली फ्री में मिलने वाली है गाइस आपको पता होगा हमारी गेम में कुछ ऐसे इमोट है जिनको हम जोयस्टिक का यूज़ करके हैं चेंज नमबर 2 गाइस में आपर गेम केल रहा होता हूँ और यह बंदा आके मुझे मार देता है आपको पता होगा अगर हमें कोई मार देता है तो हमें लॉबी में जाके फिर से गेम स्टार्ट करनी बढ़ती है पर अपडेट के बाद हमें यहीं से प्ले अगेन को ऑप्शन मिल चुका है जिसके लिए हमें लॉबी में जाने की जुरत नहीं पड़ेगी हम यहीं से फिर से मैच को स्टार्ट कर सकते हैं तो फाइनली बढ़ते हैं अपने चेंज नमबर 1 की तरफ गाइस आपको पता होगा जाप आप किसी बंदे को मारते हो अगर आप किसी बंदे को बोडी शॉट मारते हो तो उसको वाइट कलर का डैमिज परता है पर अगर आप किसी बंदे को हैट शॉट मारते हो तो उसको रैड कलर का डैमिज करता है अपडेट के बाद इस चीज को भी बिल्कुली चेंज कर दिया गया है अपडेट के बाद आपकर किसी को भी body shot मारते हो तो उसको white color का damage पड़ेगा पर अगर आप किसी को head shot मारते हो तो आपको yellow color का damage देखने को मिलेगा मुझे पता है आप में से काफी सारे लोगों को ये update बिल्कुल पसंद नहीं आया होगा पर इसकी पीछे एक बहुत बड़ा reason है जो आपको आने वाली वीडियो में पता चल जाएगा तो ये था आज कर वीडियो वीडियो अच्छे लगा तो वीडियो को like कर देना चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना मिलते हैं हम आपसे किसी और वीडियो में किसी और अच्छे टॉपिक के साथ तब तक के लिए good bye